मोमोज़ प्रेमियों के लिए आज खुशखबरी है। अब आप व्रत में सिर्फ साबूदाना खिचड़ी नहीं, मोमोज़ भी खा सकेंगे। जी हाँ, मोमोज़ साबूदाना का बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही सिंपल है बनाने के लिए। तो इसको बनाने के लिए ले लेंगे एक कप साबूदाना और इसको आप अच्छी तरह से धोकर, मतलब एक दो पानी से धो करके भीगने के लिए पाँच छः घंटे तो छोड़ दीजिए। हमने ओवरनाइट छोड़ा था, तो जितना साबूदाना है ना उतना ही पानी डालकर आप उसको सोक होने के लिए छोड़ दीजिए। बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। और नेक्स्ट डे आपको दिखा रही हूँ, देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और साबूदाना हमारा अच्छी तरह से फूल गया। तो इसको ना थोड़ा सा मैश करेंगे हल्का हल्का, ताकि एक बाइंडिंग आ जाए इसमें। तो चम्मच से ही थोड़ा सा, अ, मैश कर देंगे, बस, बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। और ये है ग्रेट किया हुआ पनीर, घर का पनीर है, आप कोई सा भी ले सकते हैं। आज हम पनीर वाला बनाएंगे मोमोज। इसमें डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक, थोड़ा सा हरी मिर्ची कटी हुई और हरा धनिया, साथ में डाल देंगे सेंधा नमक और थोड़ा सा नमक हम साबूदाने में भी डालेंगे ताकि जब खाएं ना तो वो फीका फीका ना लगे। और पनीर में फिलिंग में थोड़ा सा हम डालेंगे भुना जीरा पाउडर और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर देंगे। आप व्रत में जो भी डालते हो इसमें आप फिलिंग अपने हिसाब से भी आप चेंज कर सकते हैं। साबूदाना में भी नमक हम अच्छी तरह से मिला देंगे और हाथों से थोड़ा सा मसलते हुए इसको मतलब मिलाना है, ताकि जब इसको भरे ना तो डो की तरह लगे। ये देखिए, ये फीका फीका ना लगे इसलिए थोड़ा सा हरा धनिया और कटी हुई हरी मिर्ची इसको भी हमने इसमें मिला दिया है, ताकि इसमें भी पूरा अच्छी तरह से फ्लेवर आए। अब इस तरह से हाथों में तेल लगा लेंगे, क्योंकि साबूदाना है ना तो थोड़ा तो चिपकता ही है, तो हाथ में इस तरह से फ्लैट कर लेंगे, मतलब बीच में गड्ढा जैसा करते हुए। और साइज आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और ये पनीर का मिक्सचर को हम बीच में रखेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भरेंगे नहीं तो वो टूट जाएगा फिर। और इस तरह से समेटते हुए इसको लड्डू जैसा, बॉल जैसा शेप देंगे। बहुत आराम से बन जाता है, आपको पता भी नहीं चलेगा, फटाफट बन जाएगा। और इस तरह से देखिए कितना अच्छा तरह से रोल हो गया है। एक और आपको दिखाती हूँ।
ये देखिए, हाथों में इस तरह से थोड़ा सा बीच में गड्ढे जैसा बनाते हुए उसमें हम पनीर वाला मिक्सचर को फिल करेंगे और इसको भी उसी तरह से रोल कर लेंगे। देखिए, बॉल जैसा शेप देना है आपको, जैसे लड्डू बनाते हैं ना, बहुत आराम से बन जाता है। ये देखिए, सारा हमने बना लिया है। तो इधर हम पानी चढ़ा कर रखेंगे गर्म होने के लिए, स्टीम मतलब स्टीम करना है इसको। तो पानी उबलने के लिए रख दिया है और इसके प्लेट में भी हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे ताकि साबूदाना के मोमोज जो है चिपके नहीं। चलिए इस पर अरेंज करते हैं। पानी हमारा बॉईल हो गया है तो रखते हैं इस प्लेट को, सावधानी से रखिए और इसको कवर करके आठ मिनट पकाइए। बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है। हमने ना थोड़ा ज़्यादा पका दिया था दस मिनट के लिए, तो थोड़ा सा फ्लैट हो गया है। ये गलती आप मत कीजिएगा, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, थोड़ा सा बस ज़्यादा हमारा कुक हो गया। आप देख सकते हैं ये पकने के बाद एकदम ट्रांसपेरेंट टाइप से हो जाता है। बहुत गर्म है, इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पे आप सावधानी ज़रूर रखें। ये देखिए हमने निकाल लिया है। इसलिए आपको बोल रही हूँ ना कि आप आठ मिनट के बाद इसको एक बार चेक ज़रूर कर लें। ज़्यादा कुक नहीं करेंगे, लेकिन ये बहुत अच्छी तरह से कुक हुआ है। बस थोड़ा सा फ्लैट हो गया है, लेकिन बहुत अच्छी, मतलब बहुत अच्छा बना है। आप इसको बनाइए और कोई भी व्रत वाला चटनी के साथ खाइए, बहुत ही मज़े का लगता है, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। और ये मेरे पास थोड़ा सा चिली ऑयल था तो हमने इसके ऊपर डाला है, उससे भी इसमें स्वाद बहुत अच्छा आ गया था। और आपको बता दूँ, ये हमने ना मतलब थोड़ा सा बच गया था दो तीन, तो बाद में इसको घी के साथ थोड़ा सा राई का तड़का लगाकर इसको फ्राई करके खाएंगे ना, कट कर लिया बीच से और उसके बाद फ्राई किया, बहुत ही स्वादिष्ट लगा। तो I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। और आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। हैप्पी नवरात्रि।